नमस्कार दोस्तों, अगर आपका voter id card बना हुआ है, नए या पुराना, और आप उसे download करना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, तो कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। voters dot E C I dot G O V dot in की साइट पे आ जाएंगे। दोस्तों, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। दोस्तों, इस वोटर सर्विस पोर्टल पे आपको सारी सर्विसेज मिल जाती हैं, चाहे आपको अपने voter id card में कोई करेक्शन करना है या फिर आपको पीवीसी कार्ड में अपने घर तक voter id card को मंगवाना है या फिर new voter id card के लिए अप्लाई करना है, वो सारे काम आप इसी पोर्टल से कर सकते हैं और अपने voter id card को download भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, voter id card को आप download कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पे ई एपिक download का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों, आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने से पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, यानी कि साइन अप करना होगा। आप साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और ईमेल एड्रेस एंटर करना है और कैप्चा कोड एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो आपको एंटर करना है और बेसिक डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेना है। एंड दोस्तों, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे लॉगिन करने के लिए अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और पासवर्ड एंटर करना है और नीचे कैप्चा कोड आपको इस बॉक्स में एंटर करना है और रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और वेरीफाई एंड लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आपका नेम आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों, आपको ई एपिक download के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने download electronic copy of EPIC card का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों, अगर आपके पास एपिक नंबर है, आप यहाँ पे एपिक नंबर एंटर करेंगे। अगर आपके पास रेफरेंस नंबर है, आप रेफरेंस नंबर एंटर करके भी यहाँ पे download कर सकते हैं। हमारे पास हमारा एपिक नंबर है तो हम यहाँ पे एपिक नंबर एंटर कर लेंगे और नीचे सेलेक्ट स्टेट के ऑप्शन पे क्लिक करके हम अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी डिटेल्स हमें शो हो जाएंगी। आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड ओटीपी वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पे download ई एपिक का ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका एपिक कार्ड जो है आपके लैपटॉप में या फिर मोबाइल में download हो जाएगा। दोस्तों, अब यहाँ पे आपने जो अपना एपिक कार्ड download किया है, सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने आपका voter id card download होके यहाँ पे ओपन हो जाएगा। दोस्तों, अब यहाँ पे आप download के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसे download भी कर सकते हैं और अगर आप इसका प्रिंट निकलवाना चाहते हैं तो प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। दोस्तों, इस तरीके से आप अपना नया या पुराना voter id card अपने मोबाइल फोन में download कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.